बिसम्लाइ रख्माने रह्माने रह्माने नाइट क्लास National Book Foundation का चाप्टर नुबर 2 कानिमेटिक्स के नुमेरिकल प्रोब्लम सौर्व करेंगे Exercise Solutions के लिए आप हमारा चैनल सबस्क्राइब करें यहां पर आपको बहुत सी informative वीडियोज मिलेंगी तो हमारा फस्ट प्रोब्लम है Convert the following A, B, C and D यह कुछ हमारे पास वारियोज गिवन हैं उनको एक प्रीफिक्स से दूसरे प्रीफिक्स में कनवर्ड करना है जानी कि एक जूनिट से दूसरे जूनिट में Convert करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे प्रीफिक्स का सहारा लेते हुए जिस तरह से भी Conversion हो सकती है हम उसको Convert करेंगे आपको इन Conversion के लिए जो प्रीफिक्स वाला टेबल है वो याद होना चाहिए तो सबसे पहले हम एपार्ट इसका सॉल्व करते हैं जिसमें कहा गया है कि 160 किलो मीटर पर आर को मीटर पर सेंकिड में Convert करना है तो हमारे पास वैलियो क्या गिमन है 160 किलो मीटर पर आर इसमें किलो मीटर को मीटर में और आर को सेंकिड में Convert करना है किलो मीटर को मीटर में कनवर्ट करने के लिए simply किलो जो प्रिफिक्स है वो thousand की equal होता है इस किलो की जगा पे thousand लिखनेंगे यानि कि ये आ जाएगा one sixty multiply by thousand मीटर हो जाएगा और hours को second में कनवर्ट करने के लिए पर hours है यानि कि hours are divisions में है तो one hour division में है इसको हम division में क्या करेंगे seconds में convert करने के लिए एक hour में sixty minute multiply by sixty seconds होते है तो उपर वाली values को multiply करेंगे ये हमारे पास value आ जाएगी one six zero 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 divided by three six double zero और unit क्या बन जाएगी meter per second इसको divide करेंगे calculator से तो ये 44.44 meter per second आ जाता है next हमारे पास इसका b part है उसमें कहा गया है कि 36 meter per second को kilometer per hour में convert करें तो 36 meter per second हमारे पास value given है अब ये उसका opposite है वहाँ पर prefix given था हमने put कर दिया यहाँ पर prefix नहीं है बलके उसको हमने convert करना है given prefix में तो meter की जगा पर kilometer लाने के लिए thousand से divide करेंगे और second अगर division में है इसको हमने ours में convert करना है तो 36 hundred से उसको divide करेंगे यानि कि वहाँ पर thousand से multiply किया था तो यहाँ पर kilometer को meter में convert करने के लिए thousand से multiply किया तो meter को kilometer में convert करने के लिए thousand से divide करेंगे ours को second में convert करने के लिए 36 hundred से divide किया था तो यहां पे Sankt को R's में Convert करने के लिए 3600 से Multiply करेंगे इस तरहीं के सी मीटर पर Sankt को है, वो किलो मीटर पर R की वालियों में Convert हो जाएगा तो इसको हम Multiply करके Simplify करेंगे तो यह वैल्यू आ जाएगी 129.6 किलो मीटर पर R इसी तरह C पार्ट में कहा गया है कि 15 किलो मीटर पर आर स्केर को मीटर पर सेंकेट स्केर में कनवर्ट करना है अब किलो मीटर को मीटर में और आर स्केर को सेंकेट स्केर में कनवर्ट करने के लिए क्या करेंगे कि 15 km पर आर स्केयर है 15 किलो की वैलियो 1000 इंटू मीटर और आर को सेंकेड में कन्वर्ट करने के लिए यह वन आर का स्केयर का मतलब यह है कि वन आर की जो भी वैलियो है उसका स्केयर आएगा डिविजन में तो 36 एक हार में 36 hundred स्केड होते हैं तो 36 hundred का स्केयर स्केयर तो सिंप्लिफगा करें के 15,000 डिवाड़ẩc ऑ्वा वन टु नाइज 6 ंडू डू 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 मीटर पर स्केयर आजाएगा डिविजन करेंगे calculator की मदद से तो 0.001157 meter per second square आ जाता है Next D part जो है वो C part का opposite है कि वहाँ पे हमने kilometer को meter में convert किया था तो यहाँ पे meter को kilometer में convert करना है और R square को second square में convert किया था तो यहाँ पे second square को R square में convert करना है तो 1 meter per second square के लिए हम क्या करेंगे वहाँ पे 36 hundred square से divide किया यहां पर 3600 स्केयर से multiply करेंगे और मीटर को किलो मीटर में convert करने के लिए 1000 से divide करेंगे वहां पर 1000 से multiply किया था यहां पर 1000 से divide करेंगे इसको simplify करेंगे स्केयर open करके तो यह हमारे पास value बन जाएगी 12960 किलो मीटर पर आर स्केयर तो इस तरीके से यह किसी भी किसम की आप conversion कर सकते हैं यह conversion करने के लिए आपको prefix वाला table आना चाहिए next आपके पास numerical number 2 है in 10 seconds a cyclist increases its speed from 5 km per hour to 7 km per hour while a car moves from rest to 20 km per hour in same time कि 10 seconds में एक cyclist जो है वो अपनी speed increase करता है 5 km per hour से 7 km per hour कर हम data note करते हैं time हमें 10 seconds का given है initial velocity cyclist के लिए 5 km per hour है 5 km per hour को जिस तरह पिछे आपको conversion समझाई है उसी तरीके से इसको meter per second में convert किया kilometer को meter में convert करने के लिए 1000 से multiply किया और hours को second में convert करने के लिए 3600 से divide किया तो यह simplify होके 1.39 meter per second आगया इसी तरह final velocity cyclist के लिए VF cyclist जो है 7 km per hour गिमन है इसको हमने meter per second में convert करने के लिए 1000 से multiply किया और 3600 से divide किया तो 1.94 meter per second आगया इसके साथ साथ cars move करती है car ने move किया है rest से तो उसकी initial velocity 0 होगी और final velocity 20 km per hour है इसको भी हम उपर वाली values की तरह सिंप्लिफाइ करेंगे मीटर पार second में तो 5.5 मीटर पार सेड़ा जाएगा हम इसकी conversion क्यों कर रहे हैं यह बात चाहत रखिए का कि जितने भी numerical solve करने होते हैं उनके data में जो भी values given हों यह नहीं कि acceleration of the cyclist and acceleration of the car calculate करना है और इन दोनों में से किसका acceleration ज्यादा है वो भी हमने बताना है तो इसका solution हम देखते हैं acceleration हम calculate करने के लिए acceleration का formula apply करेंगे a equal to vf minus v i divided by t पहले हम cyclist के लिए values put करेंगे vf की value cyclist के लिए 1.94 है और v i की value 1.39 है divided by t हमारे पास 10 है इसको subtract करके 10 पे divide किया तो 0.055 meter per second square आ जाएगा इसी तरह car के acceleration calculate करने के लिए हम दोबारा यह वाला formula apply करेंगे acceleration का a equal to vf minus v i divided by t car के लिए vf की value 5.5 है v i की value 0 है divided by 10 किया इसको simplify करेंगे तो यह acceleration आ जाएगा 0.055 meter per second square अब end पे इन दोनों के बारे में बताना भी था कि which has greater acceleration किसका acceleration ज्यादा है तो हम इन दोनों पे गोर करें तो car का जो acceleration है वो cyclist की निस्वत ज्यादा है इसके बाद numerical number 3 है a ball is thrown straight up such that it took two seconds to reach the top after which it started falling back एक ball है जिसको उपर की तरफ थो किया गया है और वो दो seconds में highest point पे पहुंच जाती है जिसके बाद वो नीचे आना शुरू होती है तो car की इसकी ball की initial speed क्या थी वो हमने calculate करनी है तो सबसे पहले हम इसका data note कर लेते है data में हमें क्या given है ball is thrown straight up took two seconds यानि कि time हमें given है two seconds का to reach the top after which it started back top पे पहुंचेगी तो इसका मतलब यह है कि जब वो top पे पहुंचती है तो उसकी जो final velocity है वो zero हो जाएगी क्योंकि highest point पे पहुंचकर object जो है वो कुछ लेर के लिए रुकता है जब रुकेगा तो final velocity zero हो जाएगी उसके बाद वो वो वापस आना शुरू होती है तो हमने वो speed find करनी है जो speed से ball को उपर की तरफ थो किया गया था यानि कि initial velocity उसकी calculate करनी है जी की value हमें मुलूम है 9.8 meter percent square होती है जहां पे negative value इस वज़ा से ले रहे हैं कि ball को नीचे से उपर की तरफ थो किया गया है जब object नीचे से उपर की तरफ थो करेंगे initial velocity calculate करने के लिए यह जो हमें values given है terms given है इनके मताबब एक first condition एक first equation जो है वो हम use करेंगे VF equal to VI plus 80 इसमें VF की value 0 given है VI calculate करना है acceleration minus 9.8 80 की value 2 है इसको simplify करें यह value minus वे आएगी दूसरी side पे जाकर plus हो जाएगी तो हमारे पास answer आ जाएगा VI equal to 90.6 meter per second यहनि के उस ball को उपर की तरफ थो करते वक्त जो के 2 seconds में highest point पर पहुंच जाती है उसके लिए initial velocity 19.6 meter per second होनी जाएगी है इसके बाद next problem number 4 है एक car moving with uniform velocity of 20 meter per second for 20 seconds एक car है जो uniform velocity के साथ move कर रही है और उसकी velocity हमें given है 20 meter per second की और वो move करती है 20 seconds के लिए और उसके बाद brake supply की जाती है और वो car rest पे आ जाती है uniform deceleration के साथ और deceleration कितने time के लिए था 30 seconds के लिए plot the graph to calculate the distance using speed time graph graph plot करना है और उसके बाद distance calculate करना है speed time graph की मुदद से तो data में हमें क्या given था car की जो velocity है वो 20 meter per second है और ये कितने के लिए है T1 20 seconds के लिए उसके बाद brake supply की गई तो वो car rest पे आ गई rest पे आएगी तो final velocity zero हो जाएगी और साथ ही हमारे पास जो T2 given है यानि के initial velocity से final velocity तक पहुचने में जो time था वो 30 seconds है तो distance हमने calculate करना है यानि के अगर हम इसका graph draw करें तो graph में horizontal line के across time आएगा seconds में और vertical line के across velocity आएगी मीटर पास सेंकेड में कहाँ ये किया था कि car initially 20 मीटर पास सेंकेड की uniform velocity के साथ move कर रही है यानि के time के साथ साथ velocity 20 ही रहेगी चेंज नहीं हो रही तो 20 से straight line हम यहां तक ले आए और ये कितने के लिए था 20 seconds के लिए इसके बाद next 30 seconds में यहां से लेकर इदर से इदर तक 30 seconds में car deceleration के साथ वापस आई है यानि के deceleration हुआ uniform deceleration next 30 seconds के लिए और उसके बाद car rest के आगई यानि के उसकी velocity 0 हो गई तो इस case में हमने distance calculate करना है distance जब graph की मदद से calculate किया जाता है तो इसका मतलब यह होता है कि area under the graph जो है वो हमें distance देगा तो total distance equal होगा area under the graph जानि के area अपर हमारे पास किसकी equal है S जो total distance है S area under the graph से मुराद यह है कि अगर हम graph पे गवार करें तो एक हमारे पास इसमें rectangle shape है और एक triangle shape है rectangle shape से मुराद यह है कि area of rectangle calculate किया जाएगा base multiply by height से यानि कि length multiply by width होती है तो यह base multiply by height होगा और triangle का area calculate करने का formula है 1 by 2 base into height ठीक है तो values put करते है area of rectangle के लिए जो base है वो 20 है और height हमारे पास 20 है base into height 20 into 20 हो गया प्लस 1 by 2 अब triangle के लिए base 30 है और height वो ही 20 है तो 30 into 20 हो गया जे 20 और 30 जो है वो sentence के लिए है और यह जो 20 लिखा है यह हमारे पास velocity के लिए है तो इसको simplify करेंगे यह 400 प्लस जे 600 divided by 200 हो जाएगा तो total करने से यह distance s equal हो जाता है 700 meter जे हमारे पास distance आ जाएगा टोटल डिस्टंस जो object कवर करता है वो हमने graph की मदद से calculate कर लिया next हमारे पास problem number 5 है girl starts her motion by a racing bicycle in a straight line at a speed of 50 km per hour एक लड़की है जो अपनी motion start करती है racing bicycle की मदद से straight line में उसकी speed 50 km per hour है हर speed is changing at a constant rate उसकी speed constant rate पे change हो रही है अगर वो stop कर जाती है 60 seconds के बाद तो उसका acceleration क्या होगा तो हम इसका data note कर लेते हैं car starts her motion by a racing bicycle in a straight line at a speed of 50 km per hour जैने के car उसने start लिया है तो क्या speed से 50 km per hour initial velocity 50 km per hour को हम मीटर पर seconds में convert करेंगे किलो मीटर को मीटर में convert करने के लिए 1000 से multiply किया और hours को seconds में convert करने के लिए 3600 डिवाइड किया simplify होगे जिए 13.89 meter per second initial velocity आ गई her speed is changing at a constant rate if she stops after 60 seconds जब stop करेगी तो final velocity 0 हो जाएगी और time कितना लिया stop होने में t equal to 60 seconds what is her acceleration a calculate करना है तो इसमें भी हम first equation of motion जूस करेंगे simply या first equation of motion की मदद से जो acceleration का formula निकलता है a equal to vf minus v i divided by t वो हम use कर लेंगे तो इसमें vf, v i और t की values put करेंगे vf की value हमारे पास given है 0, v i की value 13.89 है और t हमारे पास 60 है इसको हम calculator की मदद से divide करेंगे तो acceleration आ जाएगा minus 0.23 meter per second square यही acceleration हमने calculate करना था अब इस acceleration में negative sign का क्या मतलब है तो negative sign का इसमें मतलब यह है कि negative sign यह शोग करता है कि car की speed decrease हुई है यह यह निके deceleration था और वो ही हमें यहाँ पर बताया भी गया था कि deceleration है speed change होती है constant rate के साथ तो stop कर जाता है 16 seconds में stop करने का मतलब यह है कि speed decrease भी speed decrease को होने की मतलब यह है कि deceleration हुआ तो यह negative sign हमें deceleration ही show कर रहा है इसके बाद next हमारे पास problem number 6 है consider the following speed time graph speed time graph एक बताया गया है और उसमें यह कहा गया है कि which part of the graph is showing acceleration deceleration and zero acceleration ठीक है यह graph दिया गया है question में और इस graph का पूछा गया है कि कौन सा part जो है वो acceleration show कर रहा है कौन सा deceleration show कर रहा है और कौन सा zero acceleration show कर रहा है और उसके बाद b part में हमने calculate करना है cover distance from 10 seconds to 20 seconds from the graph 10 seconds है 20 seconds में कितना distance cover हुआ वो भी calculate करना है तो पहले हम a part solve करते हैं जिसमें यह कहा गया था कि acceleration कौन सा part show कर रहा है तो a part की अगर हम बात करें इसमें o a part जो है इसमें time गुजरने के साथ-साथ speed increase हो रही है तो इसका मतलब यह है कि यह हमें acceleration show कर रहा है जब time के साथ-साथ speed increase हो speed में changing आए velocity में changing आए तो उसको हम acceleration का नाम देते हैं तो o a part हमें acceleration show कर रहा है उसके बात अगर हम b c part की बात करें deceleration की बात की गई थी के deceleration कौन सा part show कर रहा है तो b c part की बात करें तो यहां पर b point के velocity 50 मीटर पार सेंगेट थी और c part पर 0 हो चुकी है यानि के 50 से 0 की तरफ जाते हुए speed decrease होई है speed decrease होने का मतलब यह है के deceleration है तो यह b c part deceleration show कर रहा है इसी तरह zero acceleration कौन सा part है जो a b part है a से b तक velocity जो है वो 50 मीटर पार सेंगेट ही है वो change नहीं हो रही जब वो change नहीं हो रही तो इसका मतलब यह है के जो acceleration है वो तो change in velocity होता है जब change ही नहीं हो रही velocity constant है तो इसका मतलब यह है के जहां पर acceleration 0 होगा उसके बाद b part हमें कहा गया था कि distance हमने बताना है 10 से 20 seconds में कितना distance cover हुआ distance का formula होता है velocity divided by time तो हम यहां पर वो ही formula apply करेंगे यानि के distance equal होगा area under a b area under a b यानि के इस a b के अंडर जो area आ रहा है यह rectangle हमारे पास बनती है इस rectangle का area अगर हम calculate कर लेते हैं तो distance हा जाएगा s equal आ जाएगा area of rectangle यानि के area of rectangle में length जो है वो 50 given है 0 से 50 तक line है divided by base given है वो 20 minus 10 यहां से लेकर यहां तक total distance 10 बनता है total time 10 बनता है तो 50 into 10 यह हमारे पास अंसर आ जाएगा 500 meter तो 10 से 20 seconds में जो star ने distance move किया है वो 500 meter का distance है तो यहां तक इस chapter के numerical problems थे मजीद किसी भी chapter की exercise का solution देखने के लिए आप हमारा चैनल विजिट कर सकते हैं इसके लावा अगर आप किसी भी subject की online जाओन tuition पढ़ना चाहते हैं तो आपसे बड़ साथे contact कर सकते हैं Thank you Thank you